दोस्तों, सर्दी का मौसम शुरू हो गया है और सर्दी का मौसम शुरू होते ही लोगों में सर्दी जुकाम की आम समस्या बहुत ज़्यादा होने लगती है और जिसे देखो खांस रहा है, छींक रहा है और बार-बार उसके मतलब नाक बह रही है। तो इस टाइप की बहुत सी प्रॉब्लम्स लोगों के बीच में ठंड के साथ दिखाई देने लगती हैं। तो इसमें मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा कि घरेलू रूप से आप उनके कैसे उपचार कर सकते हैं। मतलब आपकी रसोई में जो सामान उपलब्ध है आप उसी के द्वारा अपनी खांसी सर्दी जुकाम का घरेलू रूप से उपचार कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा और यदि आपको खांसी जुकाम हो जाता है तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं हूं आपका अपना family health consultant doctor A K Singh और यहां पर बातें होती हैं हेल्थ और फिटनेस की और आपको सही जानकारी और सही सलाहें दी जाती है। चलिए अब शुरुआत करते हैं। यदि आपको खांसी सर्दी जुकाम की शिकायत हो गई है तो सबसे पहले ज़रूरी है कि आप गुनगुने पानी का सेवन करें। जितना ज़्यादा आप गुनगुना पानी सेवन करेंगे आपको सर्दी खांसी जुकाम से काफ़ी हद तक आप दूर रहोगे। यदि आपके गले में खराश हो गई है तो आप गुनगुने पानी में थोड़ी नमक डालकर उसके गरारे करिएगा। इससे आपकी जो गले में खराश है, जो आपकी आवाज़ बैठ गई है या फिर आपके गले में अंदर सटकने में दिक्कत आ रही है तो उसमें आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। नेक्स्ट, आप लहसुन का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि लहसुन की जो कली होती हैं आप उन कलियों को थोड़ा मसल लीजिएगा और उसमें थोड़ा शहद मिला लीजिएगा और उसको मिलाने के बाद सुबह शाम दो बार अगर उसका प्रयोग करेंगे तो इससे आपकी सर्दी खांसी में आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। क्योंकि जो लहसुन होता है इसमें एंटी माइक्रोबियल एक्टिविटी होती है और जिसकी वजह से आपकी इम्यूनिटी भी कुछ ज़्यादा बढ़ती है और जो बैक्टीरियल टाइप का जो इन्फेक्शन होता है उससे भी आप काफ़ी हद तक बच सकते हैं। आप अदरक के रस का सेवन कर सकते हैं। अदरक का रस आपको आसानी से आपकी किचन में मिल जाएगा। थोड़ा सा अदरक का रस निकाल लीजिएगा और इतना ही उसमें शहद मिला लीजिएगा। उसको दिन में दो बार आप चाटोगे तो आपको सर्दी खांसी जुकाम में बहुत जल्दी आपको आराम मिलेगा। आप ग्रीन टी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रीन टी मार्केट में बनी बनाई हुई आपको मिल जाती है। ग्रीन टी का इस्तेमाल आप सुबह शाम दो बार करेंगे। यदि साथ में उसमें आप थोड़ा शहद मिला लेंगे तो इससे भी आपको सर्दी जुकाम में बहुत जल्दी आपको आराम मिलेगा। आप शहद का इस्तेमाल अलग से भी कर सकते हैं, जैसे मतलब डायरेक्ट शहद का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं या फिर शहद को दूध में मिलाकर भी आप ले सकते हैं। इसे आप दो बार लोगे तो सर्दी जुकाम से काफ़ी हद तक आप बचे रहोगे। सर्दी जुकाम से बचने के लिए मैंने पहले भी कुछ काढ़े बताए थे, उसी में एक काढ़ा आप दोबारा फिर बना लीजिएगा। आपको अदरक लेनी है, काली मिर्च लेनी है, तुलसी लेनी है और लौंग लेनी है। सबको थोड़ी थोड़ी मात्रा में लेकर एक गिलास पानी में उबाल लीजिएगा इसको, और जो उबल कर वो आधा गिलास रह जाए तो उसे छान कर पी लीजिएगा। इससे आपकी सर्दी खांसी में आपको बहुत ज़्यादा आराम मिलेगा। साथ में आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग रहेगी। यदि आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी रहेगी तो आप काफ़ी रोगों से बचे रख सकते हैं। और आप दालचीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी आपकी रसोई में आपको आसानी से मिल जाएगी।
आपको दालचीनी का पाउडर लेना है और उसमें थोड़ा सा शहद मिला लीजिएगा और मिलाकर उसको चाट लीजिएगा। इसे चाटने से आपकी जो खांसी सर्दी जुकाम की जो दिक्कत है उसमें आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। साथ में आपको सर दर्द भी हो रहा है तो उसमें भी आपको आराम लगेगा। इसलिए ये नॉर्मल सर्दी जुकाम में आजमाने वाले तरीके हैं। आप इनको घर पर अपनी किचन में आराम से अपनाते रहिएगा। इससे आप khasi jukam में आपको आराम भी मिलेगा, साथ में आप इन रोगों से बचे भी रहोगे। यदि आपको रूटीन में अपने डेली रूटीन में इनको कर लोगे तो ये आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद भी रहेगा। साथ में मैंने आपको पहले बता चुका हूँ गोल्डन मिल्क के बारे में, जो गोल्डन मिल्क होता है उसका सेवन भी आप करिएगा। जैसे कि आपको थोड़ा दूध लेना है और उसमें आधा चम्मच, एक गिलास दूध में आधा चम्मच आपको हल्दी डाल लेनी है और एक चुटकी काली मिर्च डाल लीजिएगा। उसको रात को सोते समय ज़रूर से पीजिएगा। इसे डेली रूटीन में आप पिएंगे तो बहुत फ़ायदेमंद आपके लिए रहेगा। इससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी अच्छी रहेगी और आप काफ़ी रोगों से बचे रहोगे। साथ में आप विटामिन सी और विटामिन डी का जो सप्लीमेंट है उनके प्रयोग भी ज़्यादा से ज़्यादा करें। विटामिन सी के लिए आप खट्टे फलों का इस्तेमाल कर सकते हैं, संतरा है, नींबू है इत्यादि का सेवन ज़्यादा से ज़्यादा करिएगा। और विटामिन डी के लिए आप सुबह सुबह जो अर्ली मॉर्निंग जब सूरज की किरणें निकलती हैं आप उन्हें 10 मिनट के लिए धूप में बैठ जाइएगा, उससे आपको विटामिन डी प्रचुर मात्रा में मिल जाता है। तो ये सब नॉर्मल तरीके हैं जिन्हें आप घर पर आसानी से आजमा सकते हैं और सर्दी जुकाम जैसी जो नॉर्मल दिक्कत होती है उनसे भी काफ़ी हद तक बच सकते हैं और आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता भी अच्छी रहेगी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्लीज़ इसी तरह अपना सपोर्ट बनाए रखें। नमस्कार, good bye, have a great day, thank you.